Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, पूरी दुनिया कोरोना वायरस की चपेट में है। covid की मार पूरी दुनिया झेल रही है और कई देशों में कोरोना वायरस की सेकेंड लहर जो है वो चल रही है। भारत में भी covid की दूसरी लहर ने तबाही मचाई हुई है। आए दिन हमारे पास भयंकर आंकड़े देखने को मिलते हैं। लेकिन इस covid काल में पूरी दुनिया में एक शहर ऐसा भी है जहां पर music festival सेलिब्रेट हो रहा है। जी हां दोस्तों, ये शहर है चीन का wuhan शहर। ये वही wuhan शहर है जिसने 2019 में पूरी दुनिया को कोरोना वायरस बांटा था। लेकिन अब wuhan में हालात सामान्य हो चुके हैं, बल्कि इतने सामान्य हो गए हैं कि यहाँ पर जश्न मनाया जा रहा है, वो भी बिना मास्क पहने। शनिवार के दिन wuhan में strawberry music festival जो है उसका आयोजन किया गया। ये जो music festival है दोस्तों, strawberry music festival, ये पांच दिवसीय music festival है जो कि हर साल चाइना में सेलिब्रेट किया जाता है और ये पिछले साल ऑनलाइन सेलिब्रेट किया गया था। यानी कि ये इन लोगों के लिए इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट festival है कि इन्होंने तड़पती दुनिया के बीच में भी इसको ऑनलाइन सेलिब्रेट किया था। और साथ ही साथ अभी ये पाँच दिन का festival है, ये सैटरडे को स्टार्ट हुआ इसका पहला दिन, और अब ये वेडनेसडे तक जो है सेलिब्रेट होता रहेगा। शनिवार के दिन इस festival का पहला दिन था। लोगों ने जमकर डांस किया, म्यूजिक हुआ, सिंगिंग हुआ, हर तरीके से मेगा लेवल पे ये सेलिब्रेशन जो है ये किया गया। और हैरानी की बात यह है कि हजारों की संख्या में लोग आए थे, लोगों की कमी नहीं थी। और इस आयोजन में हालांकि स्टेज के आसपास बैरिकेड्स लगाए हुए थे, सिक्योरिटी गार्ड भी प्रेजेंट थे, लेकिन उसके बावजूद जो है उंगलियों में गिनने भर लोगों ने मास्क पहना था और मैक्सिमम जो लोग एंजॉय कर रहे थे, सेलिब्रेट कर रहे थे, वो बिना मास्क के थे। और वहीं अगर हम भारत के हालात देखें तो हमारे देश में आए दिन लाखों की संख्या में मामले आ रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा चिंताजनक है। अगर हम बीते 24 घंटे के आंकड़े देखें तो हमारे देश में 3.68 लाख जो है डेली मामले आ रहे हैं और जिसमें से लगभग साढ़े तीन हजार लोगों की मौत हुई है। हमारा देश जो है वो बिल्कुल चिड़ियाघर जैसा हो गया है। सारे के सारे लोग हम घर के अंदर हैं, घर के बाहर निकलने का बिल्कुल सवाल नहीं उठ पा रहा है, क्योंकि covid की जो सेकेंड लहर है ये दूसरे वेव से ज़्यादा घातक है। तो बेहतर यही है कि हम घर में रहें और सेफ रहें। हालांकि भारत में आधा अधूरा वैक्सीनेशन हमारा हुआ है और अब वैक्सीनेशन जो है वो अब तेजी से उस पर काम भी हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद तेरह विपक्षी पार्टी जो है उन्होंने केंद्र सरकार को लेटर लिखा है और मुफ्त वैक्सीनेशन की सलाह दी है। हालांकि वैक्सीनेशन कितने दाम का होगा इसके बारे में जो पूरी डिटेल है इसकी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लेक्चर अवेलेबल है, उसमें आपको मिल जाएगी। और अगर हम wuhan शहर के बारे में बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले कोरोना वायरस का केस सामने आया था और इसके बाद से wuhan को दो महीने तक के लिए लॉकडाउन कर दिया गया था और एक ही बार यहाँ पे लॉकडाउन लगा है दोस्तों। और उसके बाद से जो आंकड़े सामने आ रहे हैं उस हिसाब से wuhan शहर जो है अब पूरी तरीके से कोरोना वायरस फ्री हो गया है।
और वहीं अगर हम चाइना के मेनलैंड में कितने कंफर्म केस अभी हैं उसके बारे में बात करें तो ये मात्र नब्बे हजार छह सौ इकहत्तर है, यानी एक लाख भी नहीं है। और अब यहाँ पर पार्टी हो रही है, तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये Music Festival है क्या। तो दोस्तों ये जो Music Festival है ये चाइना की जो यंगर जनरेशन है वो इसे सेलिब्रेट करती है। नॉर्मली ये जो है अप्रैल से मई के टाइम में सेलिब्रेट किया जाता है और ये सिंबल है चाइना में स्प्रिंग का। चाइना की यंग पॉपुलेशन जो है इस मेगा Music Festival को लेकर बहुत ज़्यादा उत्साहित है। लास्ट ईयर उन लोगों ने इस चीज़ को घर पे बैठकर ऑनलाइन सेलिब्रेट किया था, लेकिन अब जो है उन्हें मौका मिला है कि वो अपने दोस्तों के साथ गेट टुगेदर करके इस जो festival है, Music Festival जो है, इसको सेलिब्रेट कर सके। तो हम बस अपने लिए इतना उम्मीद कर सकते हैं कि भारत के साथ साथ दुनिया के तमाम देश एक ऐसा समय आए कि जब हम खुले आकाश के नीचे अपने festival को भी सेलिब्रेट कर सकें। So here is the end of this lecture. Thank you so much for your attention.